जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको चार से पांच इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि आपके वेलफेयर से रिलेटेड मैं आपको चीजें बताता रहता हूं, समझाता रहता हूं और जो आपके pension के मुद्दे हैं वो भी सुलझाता रहता हूं। चलते हैं दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। जनवरी 2024 की pension मिलेगी स्पर्श से 31/1/2024 को। दोस्तों, कुछ पेंशनर पूछ रहे थे कि हमारी जनवरी की pension कब आएगी, नए साल की पहले मंथ की pension कब आएगी। तो दोस्तों, आपकी जनवरी 2024 की pension आपको मिलेगी स्पर्श से 31 जनवरी 2024 को, 31 तारीख को मिलेगी और उस दिन है बुधवार, वेडनेसडे। और बैंक के थ्रू आपको मिलेगी pension, जो बैंक से pension ले रहे हैं 21 जनवरी से 31 जनवरी के बीच में। चलते हैं दोस्तों दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। 31 जनवरी है लास्ट डेट life certificate जमा करने की। जैसा आपको पता है, स्पर्श ने एक अलर्ट जारी किया था कि जिन पेंशनर का life certificate 30 नवंबर में सबमिट नहीं हो सका था या फिर दिसंबर में सबमिट नहीं हो सका था, तो वो पेंशनर 31 जनवरी 2024 तक अपना life certificate सबमिट कर सकते हैं, नहीं तो उनकी pension स्टॉप हो सकती है जनवरी के बाद। तो दोस्तों, अगर स्पर्श अपनी डेट आगे नहीं बढ़ाता तो फिर आप 31 जनवरी तक अपना life certificate सबमिट करेंगे, 31 जनवरी 2024 तक या फिर 31 जनवरी से पहले, ताकि जो आपकी pension है वो स्पर्श से कंटिन्यू चलती रहे। चलते हैं दोस्तों तीसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों, गवर्नमेंट ने OROP फॉर्मूला एडॉप्ट करा एवरेज का, और दोस्तों एवरेज का जैसे ही फॉर्मूला एडॉप्ट किया आपको pension देने के लिए, यानी मिनिमम और मैक्सिमम, फिर उसका आधा, तो दोस्तों आपको हुआ लॉस। और दोस्तों ये लॉस आगे भी चलता रहेगा। दोस्तों इसमें मैंने तीन कैटेगरी ली है, एक ली है जवान, फिर जेसीओस और एससीओस, यानी ऑनरी कमीशन ऑफिसर्स भी मैंने इसी में लिए। फिर लिए कैटेगरी मैंने ऑफिसर की। मैंने इसमें जवान की क्वालिफाइंग सर्विस, कम क्वालिफाइंग सर्विस ली है 0 से 20 साल में, यानी कुछ मेडिकल कैटेगरी भी है जैसे 1 साल 2 साल, तो मैंने 0 से 20 इयर्स लिया है जवान की कैटेगरी। जेसीओस की एससीओस के लिए 21 से 33 साल और ऑफिसर के लिए 33 एंड अबव, यानी 33 साल से ऊपर। दोस्तों अब देखो pension में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी, यहां पे सिपाही, नायक, हवलदार, इनको थोड़ी बहुत बढ़ोतरी मिली है। किसी की 1800 कुछ बढ़ी है, किसी की 2000 कुछ बढ़ी है, तो थोड़ा सा यहां पे बेनिफिट मिला है। लेकिन कम क्वालिफाइंग सर्विस में असली वन रैंक वन pension का फायदा नहीं मिला, यानी pension और बढ़नी चाहिए थी।
और बढ़नी चाहिए थी pension, वो नहीं बढ़ पाई, क्योंकि फॉर्मूला एडॉप्ट हुआ एवरेज का, यानी असली फायदा नहीं मिल पाया जो मिलना चाहिए था, कुछ एवरेज बेस पर आपको फायदा मिल गया। दूसरी कैटेगरी आई जेसीओस की, एससीओस की, जिसमें नायब सूबेदार, सूबेदार, सूबेदार मेजर, ऑनरी लेफ्टिनेंट, ऑनरी कैप्टन, ये रैंक थे। इनकी pension आ गई माइनस में। सिर्फ नायब सूबेदार की कुछ pension बढ़ी, यानी चौबीस दो सौ तैंतीस से बढ़कर हो गई चौबीस आठ सौ पच्चीस, यानी चार सौ पांच सौ रुपए का यहां पे फायदा मिला, बाकी कुछ नहीं मिला। ऐसी OROP वन में भी सेम यही हुआ था, कुछ बढ़ोतरी यहां पे देखने को मिली थी, लेकिन OROP 2 में इनकी फिगर चली गई माइनस में। किसके कारण हुआ ये? ये हुआ एवरेज के कारण। एवरेज के कारण आपकी pension कम हुई। और दूसरा कारण था कि जो 7cpc में pension आ रहे थे, जेसीओस, एससीओस, उनकी pension कम थी, इसलिए एवरेज पर उसका इंपैक्ट पड़ा और pension हो गई कम। सबसे बड़ा कारण दोस्तों यही था कि 7cpc में आने वाले जेसीओस, एससीओस की pension कम होना, जिसका फायदा पुराने पेंशनर्स को नहीं मिला। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा ऑफिसर्स की। ऑफिसर्स की बढ़ोतरी एवरेज के बेस पर हुई, एवरेज के बेस पर ऑफिसर्स की pension बढ़ी। एक आध रैंक है जिनकी pension बढ़ी नहीं, कुछ ऑफिसर्स कह भी रहे थे, लेकिन ज्यादातर ऑफिसर्स की मैक्सिमम बढ़ोतरी हुई एवरेज बेस पर। एवरेज बेस पर ऑफिसर्स की pension बढ़ी। लेकिन दोस्तों ये जो तीन कैटेगरी बताई, इसमें सबकी एक जैसी pension नहीं है। किसी की pension बढ़ रही है, किसी की pension माइनस में जा रही है, किसी की और बढ़ रही है, यानी फ्लक्चुएट हो रही है आपकी pension. जैसे लाइट जलबुझ जलबुझ होती है, वैसी एवरेज की कहानी यही है। तो सेम यही पॉइंट OROP 3 में भी रहने वाला है, यानी किसी को फायदा मिलेगा, किसी को नहीं मिलेगा, किसी को कुछ भी नहीं मिलेगा, जैसा कि आपने OROP 2 में देखा। दोस्तों ये दिक्कत की बात है। बाकी जिसने OROP दी उनका कहना है कि हमने अस्सी हजार करोड़ दे दिया, नब्बे हजार करोड़ दे दिया, हमने असली OROP दे दी, हमने सही OROP दे दी, ऐसा कहना है बीजेपी सरकार का। दूसरी तरफ कांग्रेस का कहना है कि अगर हमारी पार्टी होती, अगर, अ, हमारे लीडर नेता होते तो फिर वो असली OROP देते, सबको उनका हक देते। दोस्तों सही एक्चुअल में अगर मैं बात बताऊं, जो OROP का कॉन्सेप्ट है एवरेज बेस पर, इसमें सही असली OROP मिलना बहुत मुश्किल है कि आपको पूरा असली OROP मिल जाए सही से, यानी जितना पैसा लगना है उससे दुगना पैसा आपको मिल जाए, ये बहुत मुश्किल बात है, चाहे कोई से भी सरकार हो। खाली कह देने से आपको असली OROP मिल जाए ये आसान नहीं है। कागजों पर उसे कैलकुलेट करना वो मायने रखता है, वो इंपॉर्टेंट है। खाली कहने से, अ, माइक पकड़ने से, बोलने से उससे कुछ नहीं होता, चाहे वो कांग्रेस बोले या फिर बीजेपी बोले। असली OROP देना बहुत मुश्किल है किसी भी सरकार के लिए।
इवन अगर हमें भी OROP का कॉन्सेप्ट बनाने के लिए बोला जाए कि पेंशनर को असली OROP देनी है, एक सही फिगर देनी है, तो हमारे लिए भी वो मुश्किल हो जाएगा। इसका कोई दूसरा अल्टरनेट निकालना पड़ेगा कैलकुलेशन के लिए, तब उसका फायदा आपको मिल जाएगा मैक्सिमम लेवल पे। लेकिन अगर एवरेज के बेस पर मिनिमम मैक्सिमम में अगर आपकी सही मैक्सिमम फायदा दे पाए तो दोस्तों ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए ना ये बीजेपी कर पाएगी और ना ही ये कांग्रेस कर पाएगी। तो इसलिए कुछ ऑल्टरनेट सोचना पड़ेगा इसके बारे में, ताकि विसंगतियों का हल निकल पाए और सही में पेंशनर को उनका हक मिल पाए मैक्सिमम लेवल पे। दोस्तों ये कहानी है पूरी, लेकिन सरकार लगी हुई है कुछ ना कुछ करने में और हम भी उसी के दायरे में आ रहे हैं, हम भी काम कर रहे हैं, तो हम भी उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट अच्छा ही सोचे पेंशनर्स का। तो ये हमारा मानना होता है। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। रिटायरमेंट के बाद पेंशनर की कुछ भी कटौती हुई हो, लेकिन पेंशनर के मरने के बाद फैमिली pension में से कोई कटौती नहीं होगी। काफी डिपार्टमेंट, काफी pension डिस्बर्सिंग एजेंसी क्या करती है कि मान लेते हैं कोई पेंशनर जिंदा है, उसकी pension में से कुछ कटौती हो रही है, जैसे कम्यूटेशन की या फिर कोई लोन कट रहा है, कोई इंस्टॉलमेंट काटी जा रही है। तो दोस्तों पेंशनर के मरने के बाद क्या होता है, कई pension disbursing agency family pension में से भी कुछ कटौती कर लेती है और दोस्तों वो रूल्स के खिलाफ है। कुछ रूल चेंज भी हुए थे, अमेंड भी हुआ था इसमें, जिसमें पेंशनर के मरने के बाद अगर फैमिली pension स्टार्ट होती है तो उसमें से कोई कटौती ना की जाए, यानी family pension full family pension दी जाए। तो दोस्तों ये प्रावधान रखा गया था रूल्स में। पेंशनर जब तक जिंदा है तो पेंशनर ने कोई लोन ले रखा है या फिर कुछ और ले रखा है तो उसमें से कटौती करना संभव है, वो एक सही दायरे में आ रहा है। लेकिन अगर पेंशनर की डेथ होती है तो फिर फैमिली pension से आप कटौती नहीं कर सकते, चाहे वो किसी चीज की कटौती हो। तो जब तक पेंशनर जिंदा है जब तक आप कर लो कटौती, लेकिन पेंशनर के मरने के बाद फैमिली pension से कोई कटौती नहीं होगी। यानी फैमिली pension मिलेगी, फुल फैमिली pension जो उसके हकदार है, चाहे वो डिपेंडेंट हो या फिर वो चिल्ड्रन हो या फिर वाइफ हो या फिर स्पाउस हो, कोई भी हो घर पे, फैमिली pension अगर मिलेगी तो उसमें से कटौती नहीं होगी। तो दोस्तों ये कुछ रूल्स थे जो मैंने आपको समझाए, कुछ पॉइंट थे जो मैंने आपको समझाए। आई होप सारी चीजें आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर अभी भी कोई क्वेश्चन मार्क है, कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। Thank you so much.